एक मुक्का मारूंगा ना, एक मुक्का तो बर्दाश्त नहीं कर पाओगे, माँ कसम बता रहा हूं, समझ लो। एक बात और वीडियो देखने वाले लोग दिमाग में बैठा लें कि आपके घर में या फिर आपके घर के आसपास की कोई लड़की या महिला गायब हो जाए तो पुलिस वालों को जाके बार बार परेशान ना करें। आपकी बिटिया उनके जेब में थोड़ी ना रखी है। और हाँ, शिकायत लेके सिर्फ वही जाएगा जिसकी स्वयं की लड़की गायब हुई हो। पड़ोसी के लिए या फिर समाज के लिए आए तो आंदोलनजीवी घोषित कर दिए जाओगे। जी हाँ, आजकल यूपी पुलिस का एक मुक्का सनी देओल के ढाई किलो के हाथ से भी मजबूत हो गया है। मगर दुख की बात यह है कि वो यूपी पुलिस के हाथों की ये मजबूती पौवा मारने के बाद वाली है। इस वीडियो में हम पियक्कड़ पुलिस भी दिखाएंगे और तुम्हारी लड़की छः दिन से गायब है तो हमारी जेब में थोड़ी ना है, ये भी दिखाएंगे। एक महिला के शरीर के 50 टुकड़े करके फेंक दिए गए, ये भी आपको दिखाएंगे कि ऐसी दर्दनाक घटना है ये जो आपको भीतर तक झकझोर देगी। इसके साथ ही हम भोजपुरी के पूर्व कलाकारों मनोज तिवारी और रवि किशन जी के भगवा सम्मान को बढ़ाने के उत्कृष्ट कार्यों के कुछ दृश्य भी दिखाएंगे और गाना भी बताएंगे कि कौन सा है, जिसमें महिला एक्ट्रेस बोल रही है कि कुछ कराना, और हमारे सांसद महोदय क्या कर रहे हैं ये भी देखिएगा। एक और बात, क्या आपको मालूम है कि वो जो हिटलर था जर्मनी वाला, अपने यहाँ की महिलाओं को भारत भेजता था कि जाओ भारत के हिंदुओं के साथ संभोग करो और वहां से प्रेग्नेंट होकर हमारे यहाँ आओ ताकि हमारे देश में उच्च कोटि के लोग पैदा हों। नहीं जानते थे ना, गजब आदमी हैं आप लोग। चलिए, ये सारी खबरें देखने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि हमें पहली बार देख रहे हैं तो फेसबुक पर फॉलो कर लीजिए, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। इसके साथ ही इस क्यूआर कोड को स्कैन करके आप हमारी आर्थिक सहायता करें ताकि जनता की आवाज मजबूत होती रहे और देश को गोदी सेठों की गोदी मीडिया से निजात मिल सके। अब वक्त आ गया है कि देश का मीडिया जनता के हाथ में हो, जो जनता के इशारे पर काम करे। सबसे पहले यूपी के लोगों को एक खुशखबरी दे देते हैं। अब आप लोग देश हित में सीएनजी और पीएनजी दो रुपया अधिक दाम देकर खरीद सकते हैं। आपको देशभक्ति दिखाने का अधिक अवसर देने के लिए बोलिए thank you, आगे वाला जोड़ लीजिएगा, क्या जोड़ना है पता ही है। अयोध्या के लोगों को राष्ट्र हित में योगदान करने का अधिक अवसर मिल रहा है क्योंकि वहां पर सीएनजी का दाम सौ रुपए के आसपास हो चुका है। लेकिन एक कमी रह गई है क्योंकि सभी लोग सीएनजी पीएनजी का तो यूज करते नहीं हैं। हमारी ये गुजारिश है कि जल्द से जल्द डीजल पेट्रोल का दाम बढ़ाकर देश की बाकी जनता को भी देश हित में अधिक योगदान करने का अवसर प्रदान किया जाए। और बता दें कि कांग्रेस के नए अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने ट्वीट करके बताया है कि मोदी सरकार ने दिल्ली हाईकोर्ट को यह बताया, अग्निवीर योजना के तहत भर्ती हुए सिपाहियों को सेना के जो सिपाही हैं उनको सलाम करना होगा। यानी कि जो चार साल वाले जा रहे हैं ये सेना के सिपाहियों को सलाम ठोकेंगे, यानी कि उनसे इनका दर्जा समझ रहे हैं ना कैसा होगा, ऊपर के नीचे। इसके साथ ही अगले 10 वर्षों के भीतर सेना में सिपाही के पद पर कोई भी सीधी भर्ती नहीं होगी। चार वर्षों के लिए अग्निवीरों की ही भर्ती की जाएगी। तो अग्निवीर अभी से एक्स्ट्रा सलाम ठोकने की तैयारी कर लें। अब उत्तर प्रदेश के पुलिस के इस जवान को देखिए, इसे देखकर आपकी जबान से यही निकलेगा कि दुई घूंट अंदर और बबुआ सिकंदर। बताया जा रहा है कि यह वीडियो बलिया की है। शराब के नशे में धुत पुलिस का जवान चिल्ला रहा है एक मुक्का मार दूंगा ना तो बर्दाश्त नहीं कर पाओगे, मां कसम बता रहा हूं, असली क्षत्रिय हूं समझ लो।
एक मुक्का मार दूंगा ना माँ कसम, एक मुक्का नहीं बर्दाश्त कर पाओगे। सुनो, क्षत्रिय हूँ, असली क्षत्रिय।
उत्तर प्रदेश सरकार को चाहिए कि जल्द से जल्द इस जवान को डब्ल्यू डब्ल्यू ई में भेजा जाए ताकि मोटा माल कमा के उत्तर प्रदेश सरकार की मदद करे और यहाँ की गरीबी दूर हो सके। अब आप यूपी के जेवर की इस घटना पर ध्यान दीजिए। यहाँ एक लड़की पिछले छह दिनों से लापता है, मगर जब परिजन पुलिस से मदद मांग रहे हैं तो पुलिस कह रही है कि तुम्हारी बेटी हमारे जेब में थोड़ी ना है। बताइए,
तो हमारी बच्ची को ला दो।
तो हम हमारे जेब में रखी है, हमारे जेब में रखी है।
छह दिन हो गए, छह दिन है गया।
आपने ये तो जरूर सुना होगा कि कानून के हाथ बहुत लंबे होते हैं, मगर कानून की जेब भी इतनी लंबी होती है जिसमें बिटिया समा जाए, गजबे है। इस घटना का एक और वीडियो है जिसमें पुलिस पूछ रही है कि तुम्हारी बेटी है नहीं ना, तो समाज के ठेकेदार बन के बैठे हो क्या? ये बात बिल्कुल वैसे ही है जैसे किसान आंदोलन के दौरान कहा गया था कि कुछ लोग आंदोलनजीवी हैं, जहां भी आंदोलन होता है वहां कूद जाते हैं। थोड़ा सा सुन लीजिए।
हमारी बच्ची को ला दो।
हम अपने घर में रखे क्या?
आपको
ना, बात कर रहे हो ना, इसमें भीड़ लेकर क्या बोरा लेकर क्या बैठने था।
आए दिन आप सुनते होंगे कि बिटिया इतने दिनों से गायब थी, बाद में उसकी लाश मिली। यदि पुलिस ने समय पर एक्शन लिया होता, ढूंढा होता तो शायद जिंदा मिल जाती, मगर हमारे देश की पुलिस रिलैक्स मोड में रहती है, जल्दीबाजी वाला काम नहीं है हमारे यहाँ। अब एनडीटीवी की खबर पर ध्यान दीजिए। jharkhand के साहिबगंज जिले में रूबिका पहाड़ी नाम की एक महिला की हत्या करके उसके शव को 50 से भी ज्यादा टुकड़ों में काट दिया गया। शनिवार की शाम को निर्माणाधीन आंगनबाड़ी केंद्र के पीछे पैर का टुकड़ा मिलने के बाद पुलिस हरकत में आई। पुलिस की छानबीन में किसी दिलदार का नाम सामने आ रहा है। बताइए ये कैसा दिलदार है जिसने रूबिका पहाड़ी के 50 से ज्यादा टुकड़े कर दिए। ध्यान दीजिए, यहां पर टुकड़ा मिला पैर का तो पुलिस तुरंत हरकत में आ गई। धैर्य बनाए रखिए, जब बिटिया गायब हो तो जब तक उसके शरीर का कोई टुकड़ा कहीं ना मिले तब तक शांति बनाइए। टुकड़ा मिले तो फिर पुलिस को बताइए, फिर देखिए एक्शन। आप चाहें तो वीडियो को रोक करके पूरी खबर को पढ़ सकते हैं। वहीं जयपुर में भी एक गंभीर घटना सामने आई है। यहां एक भतीजे ने अपनी चौंसठ साल की विधवा ताई को बेरहमी से मार दिया और 10 टुकड़ों में काट के जंगल में फेंक दिया। आरोपी काफी पढ़ा लिखा है, नाम है अनुज शर्मा। नाम पर ध्यान दीजिएगा। मगर इन दोनों खबरों पर कहीं कोई चर्चा नहीं सुनेंगे आप, क्योंकि जहां 50 टुकड़े किए गए वहां मरने वाली महिला मुसलमान लगती है, और जहां चौंसठ साल की विधवा ताई को मार के 10 टुकड़ों में फेंक दिया गया वहां मारने वाला जो है, जिस पर आरोप है, वो शर्मा जी हैं। जब तक आरोपी मुसलमान न हो, ये गोदी मीडिया वालों को कोई रस नहीं मिलता है। अब लगातार मरने मारने की खबर सुन के आपकी खोपड़ी थोड़ी सी दूषित हो गई होगी, तो मिजाज को हरा कर लीजिए और भगवा का सम्मान बढ़ा रहे दो भोजपुरी कलाकारों को देखिए। इसके बाद हम आपको दिखाएंगे कि कैसे हिटलर अपने देश की महिलाओं को भारत में भेज के प्रेग्नेंट करवाता था। सबसे पहले मनोज तिवारी जी को देखिए। गाना कौन सा है आपको याद ही होगा, गाना यहाँ बजा नहीं सकते, स्ट्राइक का मामला है, समझ ही रहे हैं आप लोग। गाना याद नहीं है तो बता देते हैं। बेबी बियर पी के नाचत बाणी छम्मा छम्मा छम, भगवा रंग ओढ़ के बेबी को बियर पिलाते हुए डांस करना, इससे बड़ा सम्मान की बात और क्या हो सकती है। अब रवि किशन साहब को देखिए, इस गाने में महिला कलाकार बोल रही हैं कि प्लीज कुछ कराना धराना कुछ कराना। हम भी सांसद महोदय से यही कहना चाहते हैं कि सांसद महोदय कुछ करिए, देश की जनता ने आपको सांसद बनाया है, कुछ करिए, जनता के लिए कुछ करिए। अब बात करते हैं विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल के एक कार्यक्रम की, जिसमें कोई महाशय खड़े होकर माइक पर बोल रहे हैं कि पहला दुश्मन कौन है? ईसाई। दूसरा दुश्मन कौन है? मुसलमान। हर हिंदू के घर में हथियार होना चाहिए। और फिर बता रहे हैं कि कैसे हिटलर अपने यहाँ की महिलाओं को भारत में भेजकर प्रेग्नेंट करवाता था। अब आप जरा सुन लीजिए, फिर मिलते हैं।
और अभी जो दुश्मन है ना, तो पहला दुश्मन ईसाई है। पहला दुश्मन कौन है? ईसाइयत। दूसरा मुसलमान। हर हिंदू के घर में हथियार पहुंचे, इसके लिए शस्त्र पूजन है। हर हिंदू के घर में हथियार होना चाहिए। खोजने से क्या नहीं मिलता। लोग कहते हैं भाई साहब त्रिशूल से क्या होगा, पिस्तौल दिलाओ, तोप दिलाओ। लड़ाई झगड़े में पिस्तौल तोप कभी भी काम आती नहीं है। क्या काम आता है? घर में रखा हुआ बढ़िया लठ होता है ना। हिटलर, नाम सुना हिटलर का? जर्मनी का शासक हिटलर, वो कहता था कि दुनिया में सर्वश्रेष्ठ जाति यदि कोई है तो वो है हिंदू, और दूसरे नंबर पर कोई है तो वो है जर्मन। इसलिए वो अपनी महिलाओं को भारत में भेजता था। किस लिए? तुम हिंदुओं से गर्भ धारण करके आओ, ताकि हमारे यहाँ भी वीर, चरित्रवान, श्रेष्ठ ऐसे योद्धा पैदा हो सके। ऐसा हिटलर कहता था। तो हम सब लोग ऐसे पुण्य भूमि में पैदा हुए, ये हमारे ऊपर भगवान की असीम अनुकंपा है, असीम अनुकंपा है।
सुन लिया आपने, मगर हमें पूरा भरोसा है कि इनके इस नफरती बयानबाजी के बावजूद इन पर कोई कार्रवाई नहीं होगी। एक और बात सोचने वाली है, जर्मनी वालों को जब पता चलेगा कि भारत में व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के ज्ञान पाने वाले लोग किस तरह से उन्हें गालियां दे रहे हैं, उनके देश की महिलाओं का अपमान कर रहे हैं, तो वो हमारे बारे में क्या सोचेंगे? ये हमारे देश के लिए कितने शर्म की बात है कि सर्वधर्म समभाव वाले राष्ट्र में दूसरी सबसे बड़ी आबादी वाले धर्म को इस तरह से सरेआम गाली दी जा रही है, दुश्मन बताया जा रहा है, सरेआम हथियार रखने को कहा जा रहा है, मानो देश में पुलिस और सेना समाप्त हो चुकी हो। एक बार फिर से आप सभी से अनुरोध है कि यदि आपको हमारा काम पसंद आता है तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाइए। इसके साथ ही फेसबुक पर फॉलो करके यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा लीजिए। आप चाहें तो इस क्यूआर कोड को स्कैन करके हमारी आर्थिक सहायता करें ताकि देश को गोदी मीडिया से निजात दिलाकर जनता का मीडिया मजबूत किया जाए। हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।